Like a real love, but it goes so fast. All tied up like a cat.
hello friends, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम। आज मैं फेसबुक के बारे में ऐसी इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं जिसके बारे में आप में से बहुत से लोग हो सकता है नहीं जानते हों। कुछ नया जानने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करें। आजकल फेसबुक पर प्राइवेसी को लेकर जो कंट्रोवर्सी चल रही है, आखिर हमारा क्या पर्सनल डाटा किस ऐप के साथ शेयर किया जा रहा है, इस वीडियो में मैं आपको यही दिखाने वाला हूं और आप इस डाटा का कंट्रोल कैसे वापस ला सकते हो। और एक ख़ास बात फेसबुक के बारे में, अगर आप फेसबुक पर लॉगिन होकर कुछ और काम कर रहे हो तो फेसबुक को आपके काम की पूरी जानकारी है, आप कहाँ हो, किस जगह हो और क्या कर रहे हो। तो हो सके फ्रेंड, फेसबुक यूज़ करने के बाद लॉग आउट ज़रूर कर दीजिए। फेसबुक अकाउंट पर लॉगिन हो जाइए, ऊपर एरो पर क्लिक करके नीचे सेटिंग पर क्लिक करिए और ये साइड में यहाँ ऐप का ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब ये वो Apps हैं जिसमें हमने कभी ना कभी फेसबुक आईडी से लॉगिन किया होगा। यहाँ हम चेक कर सकते हैं कौन सी फेसबुक ऐप हमारे बारे में क्या-क्या डेटा इकट्ठा कर रही है और हमें पता भी नहीं होता कि इतनी सारी ऐप ने हमारे बारे में इतना सारा डाटा कलेक्ट कर लिया है। देख लेते हैं किस किस फेसबुक ऐप के साथ हमारा डेटा शेयर किया जा रहा है। जैसे बीगो लाइफ, आप में से बहुत से लोगों ने इसका नाम सुना होगा, ये वीडियो चैटिंग ऐप है। एडिट पर क्लिक करें, यहाँ आपको वो सब दिख जाएगा जो इस ऐप ने हमारे बारे में कलेक्ट किया है। इसने मेरी पूरी फ्रेंड लिस्ट देख ली है, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और मेरा डेट ऑफ बर्थ भी इसको पता है। इसको मेरा डेट ऑफ बर्थ पता करने की क्या ज़रूरत है, तो आप भी इसी तरीके से रिमूव कर दीजिएगा अगर आपको लगता है कि हाँ ये एप्लीकेशन मेरे लिए ठीक नहीं है या मैं इसके साथ अपनी इतनी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहता, तो आप भी इसी तरीके से रिमूव कर दीजिएगा और फिर सेव कर दीजिएगा। यहाँ पर जो परमिशन है वो हमारे हाथ में है। ये ज़रूरी नहीं कि हम अपने बारे में हर ऐप को डिस्क्लोज़ करें। हम अपनी प्राइवेसी को अपने हाथ में लेकर डिसाइड कर सकते हैं किस ऐप को क्या डिस्क्लोज़ करना है। इसी तरह हम और ऐप की सेटिंग भी कर सकते हैं कि किस ऐप को क्या-क्या परमिशन देनी है। अब सेव कर देते हैं और दूसरी एप्लीकेशंस भी देख लेते हैं।
म्यूज़िक ऐप, हाँ मैंने इसमें कभी ना कभी लॉगिन किया होगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपनी फ्रेंड लिस्ट या और भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन इस ऐप के साथ शेयर करूं। नोटिफिकेशन नो कर देता हूं और अब सेव। एक और देख लेते हैं, और इसके बाद अगर आपको लगे कि हाँ मुझे ये एप्लीकेशन रिमूव कर देनी चाहिए तो आप सारी की सारी एप्लीकेशन रिमूव कर सकते हो। बाकी जो एडिट सेटिंग है वो आप इसी तरीके से हर एप्लीकेशन में कर सकते हो और फिर सेव। अब मैं कुछ ऐप्स को रिमूव कर रहा हूँ जिनके साथ मैं अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहता। अगर आपको भी लगता है कि हर ऐप के साथ पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करनी चाहिए तो इस तरह रिमूव कर लीजिएगा। जो एप्लीकेशन आपको रिमूव करनी है उसको टिक करें। जैसे आपने देखा होगा कई वेबसाइट पर फेसबुक कनेक्ट होता है, हम वहाँ लॉगिन तो कर सकते हैं, लेकिन अगर फेसबुक से लॉगिन किया तो हम परमिशन देते हैं और इसी परमिशन के ज़रिए ये हमारा डेटा कलेक्ट कर लेते हैं। इसी तरह आप अपने फेसबुक अकाउंट पर लॉगिन होकर एडिट सेटिंग ज़रूर कर लीजिएगा कि किस ऐप को क्या परमिशन देनी है। जो ऐप मुझे रिमूव करनी है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब ऊपर रिमूव पर क्लिक कर देते हैं। Remove this apps and websites, तो यहाँ पर भी टिक करना है। टिक करने के बाद रिमूव पर, अब मैंने जितनी भी ऐप सेलेक्ट करी है वो सारी की सारी रिमूव हो जाएंगी। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको इस वीडियो से फ़ायदा ज़रूर होगा। Thank you so much for watching.
Finding real love, gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I want you. Used to put on my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I know.